जी हाँ बैन और भाईयों खान पेंटर के और आपके अपनी चैनल में एक बार फिर से आप सभी का स्वाज़त है दोस्तो मैं आज आपको बताऊंगा कि गाड़ी में गुट्स के लिएर कहां लिखा जाता है ओनर बोर्ड कहां लिखा जाता है और इसमें क्या क्या लिखा जाता है गाड़ियों में नमबर पलेटे कहां कहां और कितनी कितनी होनी चाहिए नमबर पलोटी की साइस क्या होनी चाहिए और रैटिंग की साइस कितनी होनी चाहिए हार नोटो के पिलिस कहां लिखा जाता है और कितना बड़ा होता है आर्टि उन्यों में मेरा भारत महान या गेरेट इंडिया कहां लिखा जाता है हाँ तो दोस्तो आप मेरी वीडियो को देखते रहे आप आर्टि नियाम होगा सब आसानी से समझ जाओंगे मैं अपनी वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा के रेडियम कहां होना चाहिए और कहां नहीं होना चाहिए अगर दोस्तो आपने मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखा तो शायद आपको आर्टि नियाम के लिए कोई दूसरी वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेंगी और मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ कि आपको आर्टुनियम के लिए और कोई दिश्री वीडियो देखने की जरूत ही नहीं पड़ेंगी सब कुछ जानकारी आपको मेरी इस वीडियो में फिरी मिलेंगी तो दोस्तों सभी जानकारी को फिरी में जानने के लिए इस वीडियो के अंति तक लग रहिए वीडियो को फिरी में देखने के लिए भाईयो मेरी आप से गुजारिश है इतनी सारी जानकारी लेने के लिए प्लीज मेरे इस चैनल को सब्क्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और एक प्यारा सा कॉमेंट जरूर कीजिए और कम से कम एक दोस्त में मेरी इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए क्योंके भाईयो आप तो जानते हैं के वीडियो बनाने में कितनी मेहनत लगती है और हाँ दोस्तों आपका एक लाइक, एक कॉमेंट्स, एक शेयर हमारे लिए बहुत ही बड़ी चुनोती रखता है आप इदर दर की रिस्क्राइशन को साइड में रखते हुए वीडियोस को जहन से देखिए क्योंकि बहुत मज़ा आने वाला है हाँ तो दोस्तों आज की इस दोर में मुबाइल में नेट और जेब में पैसा होना बहुत जरूरी है जिन्दगी के आदी जंग तो हम इन दोनों के बलबुते पर ही जित लेते हैं इसलिए तो कहने वाले ने कहा है